मेरा छोटा सा निवेदन, मेरे आराध्य शनिदेव 29 अप्रैल रात में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश कर रहे हैं। 30 साल के बाद अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश, और जिस तरह की ग्रह योगा योग है, इतने सुंदर महासंयोग में 30 अप्रैल 2022 शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। दिल्ली और एनसीआर के सभी शनि भक्तों से मेरा निवेदन, शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी अद्भुत तपोभूमि है मेरी। खाली दर्शन करने से शनिदेव की कृपा का प्रसाद प्राप्त होगा और जीवन खुशियों से भर जाएगा। नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय मित्रों और साथियों, जिस तरह सभी कागजों को एक साथ इकट्ठा करते हैं ना, सब्जी सभी कागजों को एक साथ जोड़े रखने वाली जो पिन है ना, वो चुभती है। बिना चुभे कागज के कागज को एक साथ नहीं जोड़ पाते। तो जिस तरह सभी कागजों को एक साथ इकट्ठा जोड़ने रखने वाली पिन चुभती है, उसी तरह समस्त परिवार को एक साथ इकट्ठा रखना व्यक्ति थोड़ा सा चुभता जरूर है, लेकिन वो बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति है भाई, उसकी कदर करो, न मना रहे। फिर दर्शकों, मित्रों और साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? शनिदेव आपकी रक्षा करे और आपका जीवन खुशियों से भरा रहे। शनि भगवान के चरणों में मेरी प्रार्थना। प्रिय मित्रों और साथियों, 30 अप्रैल 2022 शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करी शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिलेगा। मेरे आराध्य का अद्भुत दिन है 30 अप्रैल 2022 शनि अमावस्या महोत्सव, आपका स्वागत है। मित्रों और साथियों, ग्रह नक्षत्रों का परिवर्तन अप्रैल के महीने में बहुत है। अप्रैल में राहु परिवर्तन करेगा, अप्रैल में बृहस्पति राशि परिवर्तन करेंगे, अप्रैल में शनिदेवी राशि परिवर्तन कर देंगे। मंगल का भी राशि परिवर्तन है, शुक्र का भी राशि परिवर्तन है, बुध का भी राशि परिवर्तन है। इन सभी परिवर्तनों का 12 राशियों पर क्या प्रभाव रहेगा, ये सब कुछ आपको Gurumantra With Daati Maharaj में मिलेगा। मित्रों साथियों, चैत्र नवरात्रा दो अप्रैल से प्रारंभ हो रहे हैं। तो संपूर्ण राष्ट्र को चैत्र नवरात्र की हार्दिक शुभकामनाएं। मां आदि शक्ति परम्बा भगवती के ये नवरात्रि आपके जीवन में मंगलमय हो, माई के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। ये नौ दिन आपके जीवन को कैसे मंगलमय बनाया जाए, Gurumantra With Daati Maharaj पर बहुत कुछ आपको वीडियो के रूप में मिलेगा। आशा करता हूं कि ये वीडियो काम आए। माई के चरणों में मेरी प्रार्थना आपके सामने हूं। और आज जो विषय है वो है अप्रैल 2022 का महीना मेष राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, यानी ये मंथली राशिफल है मेष राशि वालों का। तो मेष राशि वालों के लिए अप्रैल के माह में आरंभ में राशि अधिपति मंगल अपनी उच्च राशि मकर में शनिदेव के साथ दसम भाव में संचरण कर रहे हैं। शनिदेव शश नामक पंच महापुरुष योग में विराजमान है। शनिदेव उनतीस अप्रैल को अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में ग्यारहवें भाव में संचरण करेंगे। मंगलदेव सात अप्रैल को कुंभ राशि ग्यारहवें भाव में संचरण करेंगे और सूर्य और चंद्रमा और बुध ये तीनों एक साथ है और मीन राशि बारहवें भाव में है। बुध आठ अप्रैल को मेष राशि लगन भाव में प्रवेश करेंगे और सूर्य चौदह अप्रैल 2022 अपनी उच्च राशि मेष में लगन में आएंगे। बृहस्पति शुक्र के साथ कुंभ राशि ग्यारहवें भाव में संचरण कर रहे हैं और बृहस्पति तेरह अप्रैल 2022 को स्वराशि मीन में बारहवें भाव में प्रवेश करेंगे। शुक्र सत्ताईस अप्रैल को अपनी उच्च राशि मीन में बारहवें भाव में प्रवेश करेंगे और राहु बारह अप्रैल को वृषभ राशि से मेष राशि में लगन भाव में प्रवेश करेंगे और केतु तुला राशि सप्तम भाव में। यह है मेष राशि वालों के लिए अप्रैल महीने के ग्रह योगायोग और इसी आधार पर मैंने मेष राशि वालों के लिए मार्च का महीना फलित किया। और ये राशिफल चंद्र राशि आपके नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए और बच्चों के लिए भी। शनि और मंगल और बृहस्पति और शुक्र द्विद्वादश संबंध में विराजमान है। शनि मंगल बृहस्पति शुक्र ये द्विद्वादश संबंध है इनका, दोबारा। शनि मंगल सूर्य बुध चंद्रमा त्रिएकादश संबंध में है और बृहस्पति शुक्र राहु त्रिएकादश संबंध में है। सूर्य बुध केतु का षडाष्टक है। इन गणनाओं के आधार पर मेष राशि वालों के लिए अप्रैल का महीना कैरियर, कारोबार, नौकरी और आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूलता का संकेत दे रहा है, परंतु स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से इस महीने थोड़ी सी सावधानी बरतनी पड़ेगी। विद्यार्थी और युवाओं को शिक्षा और कैरियर के दृष्टिकोण से सफलता के अच्छे संकेत मिल रहे हैं। आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, धन प्राप्ति के अवसर बढ़ेंगे। कारोबार करने वाले जातक जातिकाओं के लिए यह महीना अच्छे लाभ का संकेत दे रहा है। निजी जीवन में अनुकूलता आएगी, परंतु पारिवारिक दृष्टिकोण से मेष राशि वालों के लिए अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। नक्षत्र गणना स्वास्थ्य को लेकर उत्तरार्ध में थोड़ा सा सावधानी का संकेत दे रही। ये था मोटा मोटा मेष राशि वालों के लिए अप्रैल का महीना विस्तार से बात करते हैं। मेरा छोटा सा निवेदन, मेरे आराध्य शनिदेव 29 अप्रैल रात में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश कर रहे हैं। 30 साल के बाद अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश, और जिस तरह की ग्रह योगा योग है, इतने सुंदर महासंयोग में 30 अप्रैल 2022 शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करिए शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। दिल्ली और एनसीआर के सभी शनि भक्तों से मेरा निवेदन, शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी अद्भुत तपोभूमि है मेरी। खाली दर्शन करने से शनिदेव की कृपा का प्रसाद प्राप्त होगा और जीवन खुशियों से भर जाएगा। कि कामकाज, कारोबार, नौकरी, शिक्षा, कैरियर, समाज, परिवार, स्वास्थ्य के हिसाब से अप्रैल का महीना कैसा रहेगा? सबसे पहले विद्यार्थी और युवाओं के लिए, विद्यार्थी और युवाओं के लिए, लिए अप्रैल का महीना शिक्षा और कैरियर के दृष्टिकोण से परिश्रम और कड़ी मेहनत से शुभ फलों की प्राप्ति की बेहतर संकेत है। मेहनत और परिश्रम का पूर्ण फल प्राप्त होगा। माह के आरंभ में शिक्षा के क्षेत्र में प्रयासों के अनुकूल सफलता मिलेगी। बृहस्पति और शुक्र की एकादश में भाव में बैठकर सप्तम पूर्ण दृष्टि पंचम भाव पर होने की वजह से शिक्षा के क्षेत्र में आ रही अनावश्यक परेशानियां, व्यर्थ का भय, भ्रम, भ्रांतियों से पीछा छूटेगा। पंचम भाव का सूर्य इस समय बारहवें भाव में है। मनोबल मजबूत रखना होगा। पारिवारिक सदस्यों की सलाह को मानना पड़ेगा। 14 अप्रैल से सूर्य अपनी उच्च राशि लगन भाव में संचरण करने के कारण विद्यार्थियों और युवाओं के लिए, कलाकारों के लिए, खिलाड़ियों के लिए शिक्षा, कैरियर, कला, खेल, एंटरटेनमेंट के क्षेत्र में सफलता के अच्छे योग नजर आ रहे हैं। आपके भीतर में जागरूकता बनी रहेगी और लक्ष्य के प्रति सजग रहेंगे। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में यदि आप लॉ में हैं, सीए में हैं, अकाउंटिंग में है या मैनेजमेंट या तकनीकी क्षेत्र में हैं, तो ये क्षेत्र विद्यार्थियों के लिए पूर्णता बेहतर परिणामों का संकेत है और शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। ये था विद्यार्थियों और युवाओं का मेष राशि वालों के लिए अप्रैल का महीना। पुनः मेरा निवेदन, ये प्रयास है, दावे नहीं। अब मैं बात करूंगा आपके कामकाज, कारोबार, नौकरी और आर्थिक दृष्टिकोण। मेष राशि वालों के लिए अप्रैल का महीना कारोबार, कामकाज, नौकरी और आर्थिक दृष्टिकोण से ठीक रहेगा, अच्छा रहेगा। महीने की शुरुआत नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से बेहतर परिणामों का संकेत दे रही। लाभ भाव में बृहस्पति का संचरण और धन भाव में राहु का संचरण इस बात का संकेत दे रहा है कि माह के पूर्वार्ध आर्थिक दृष्टिकोण से शुभ और लाभदायक रहेंगे। अनावश्यक कर्जों से मुक्ति मिलेगी। रोजगार के एक से अधिक साधन उपलब्ध रहेंगे और व्यवसाय विस्तार का मौका मिलेगा। व्यवसाय में किए गए प्रयास, परिश्रम धन लाभ के अच्छे संकेत दे रहे और धन की बचत होगी। आय पक्ष मजबूत होगा। पिछली पूंजी निवेश इस समय लाभ मार्ग प्रशस्त कराएगी और व्यवसाय के दृष्टिकोण से महीना आपके लिए ठीक रहेगा। परंतु माह के उत्तरार्ध में बृहस्पति बारहवें भाव में संचरण करेंगे और सूर्य राहु के साथ लगन भाव से संचरण करेंगे 14 अप्रैल से। तो ये जो समय है ना, कारोबार में सफलता अच्छा, लाभ अच्छा, लेकिन खर्चों का भी है। अब खर्चा धर्म पे भी हो सकता है, परिवार पर भी हो सकता है, जीवन साथी से, से भी हो सकता है। बरकत होगी, धन का संचय अवसर भी है, परंतु जोश में होश नहीं खोना है, इस बात का आपको ध्यान देना होगा। जल्दबाजी में किया गया निवेश नुकसान दे सकता है। दसम भाव में शनिदेव नौकरी में कार्यरत लोगों के लिए इस बात का संकेत दे कि कामकाज में थोड़ी चैलेंजेस जरूर है, फुल ऑफ चैलेंजेस हो सकता है, काम का दबाव रहेगा, नौकरी में कड़ी मेहनत और कठिन परिश्रम करना पड़ेगा, लेकिन क्योंकि दसम भाव शनिदेव संचरण कर रहे हैं तो ये जो चैलेंजेज है, ये जो मेहनत है, परिश्रम है, इसका लाभ और सफलता अवश्य आपको मिले, लेकिन मेहनत के बाद। यदि आप सरकारी नौकरी में हैं तो समय मनोनुकूल परिवर्तन और स्थानांतरण का संकेत दे रहा है। शुक्र और मंगल की पूर्ण दृष्टि कैरियर और कारोबार में सफलता का अच्छा अवसर देगी। पारिवारिक बिजनेस है यानी पुश्तैनी व्यापार है तो लाभ मिलेगा, फिर भी तथाकथित मित्रों से सावधान रहे, आपके तथाकथित मित्र आपको धोखा दे सकते हैं। शत्रु षड्यंत्र का संकेत नजर आ रहा है, इस मामले में थोड़ी सी सावधानी बरतें, बहुत जरूरी। अपने आसपास के सर्कल के प्रति सावधान रहना, गोपनीयता बरतना, कार्य क्षेत्र में जरूर से ज्यादा किसी पर विश्वास करना आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है। कार्य व्यवसाय संबंधी निर्णय बिना बुजुर्गों की सलाह न ले तो अच्छा रहेगा। ट्रांसपोर्ट के व्यवसाय में यह महीना अच्छा रहेगा, यदि आप वाहन सेल परचेज का काम भी करते हैं तो आपको लाभ मिलेगा। ये था कामकाज, कारोबार और कैरियर और आर्थिक परिस्थिति। मैं पारिवारिक बात करूंगा कि पारिवारिक और सामाजिक दृष्टिकोण से कैसे रहेगा। मेष राशि वालों के लिए अप्रैल का महीना पारिवारिक और सामाजिक दृष्टिकोण से थोड़ा सा उठापटक का संकेत दे रहा है। माह के पूर्वार्ध में दूसरे भाव में राहु का संचरण पारिवारिक मसलों को लेकर कलह की संभावना दे रहा है। घर परिवार में पुराना पारिवारिक मसला होगा, उससे वाद विवाद प्रबल होंगे, इससे बचना चाहिए। इसके इस, इस महीने यदि आप कान के कच्चे रहे तो परिवार में पारिवारिक रिश्तों में कटुता का प्रबल संकेत है नजर आ रहा है। कान के कच्चे नहीं, सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं करना, पारिवारिक सदस्यों को साथ लेके चलना और पारिवारिक आवश्यकताओं पर ध्यान देना। निजी संबंध और पारिवारिक रिश्तों में समय देना होगा ताकि सुकून और चैन बना रहे। व्यर्थ की गलतफहमी और परिचर्चाओं से आपको बचाना होगा। पारिवारिक रिश्तों में पारदर्शिता बहुत जरूरी है। और 14 अप्रैल सूर्य और राहु लगन में संचरण करेंगे। पिता से रिश्ते खराब नहीं हो, इस बात पर पूर्ण सावधानी बहुत रखनी होगी, लेकिन छोटे भाई बहनों के साथ अच्छा मौका मिलेगा और उनके सहयोग से पारिवारिक रिश्तों में सहजता आएगी। बात स्वास्थ्य की है तो मेष राशि वालों के लिए अप्रैल का महीना स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से मिला जुला रहेगा। माह के प्रारंभ में 12वें भाव में सूर्य और 11वें भाव में बृहस्पति का संचरण अनावश्यक स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों में लाभ देगा, जो परेशानी उससे मुक्ति मिलेगी। डॉक्टर को बीमारी समझ में आएगी, मनोबल मजबूत रहेगा, दवा का लाभ भी मिलेगा। परंतु नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है कि थायराइड की कोई प्रॉब्लम है, मोटापा कुछ है, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, आंखों संबंधी कोई तकलीफ या पीठ या पेट में कोई बीमारी है तो इमीडिएटली मेडिकल का सहारा आपको लेना चाहिए, बहुत जरूरी है स्वास्थ्य के प्रति। इस मामले में आपको ध्यान रखना पड़ेगा। मैं फिर कहना चाहूंगा कि दैनिक दिनचर्या नियमित रखें, खान पान पर ध्यान दें, भावनात्मक बैलेंस बना रहना चाहिए। निराशा को अपने आसपास नहीं आने दीजिए। माता के स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखिए। वैसे बृहस्पति की सप्तम पूर्ण दशा छठे भाव में है तो परेशानी आए तो लाभ भी मिलेगा और दवा काम भी करेगी और परेशानी से मुक्ति भी मिलेगी। ये था मेष राशि वालों के लिए कैसा रहेगा अप्रैल का महीना। अब यदि कोई प्रॉब्लम है तो उपाय क्या है? मेरा छोटा सा निवेदन, मेरे आराध्य शनिदेव 29 अप्रैल रात में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश कर रहे हैं। 30 साल के बाद अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश, और जिस तरह की ग्रह योगा योग है, इतने सुंदर महासंयोग में 30 अप्रैल 2022 शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करिए शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। दिल्ली और एनसीआर के सभी शनि भक्तों से मेरा निवेदन, शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी अद्भुत तपोभूमि है मेरी। खाली दर्शन करने से शनिदेव की कृपा का प्रसाद प्राप्त होगा और जीवन खुशियों से भर जाएगा। अप्रैल के महीने में हर रविवार को एक तांबे का चकोर टुकड़ा अपने ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज 7 बार उतार कर कहीं वीरानी भूमि में दबाना हर रविवार के लिए बड़ा शुभ रहेगा। ये उपाय जरूर के लिए। घर से जब भी कभी बाहर जाएं तो घर से बाहर निकलते समय पानी के 2 घूंट पीकर बाहर जाना आपके लिए बड़ा शुभ और बड़ा ही अनुकूल रहेगा। नमो नारायण। नवरात्रा प्रारंभ हो रहे हैं और इन नवरात्रों में धन संबंधी परेशानियां यदि आपको परेशान कर या कर्जे में आप डूब रहे हैं तो भाई मां चंद्रघंटा की पूजा करिए। मेष राशि वालों, नवरात्र के पहले दिन श्रद्धापूर्वक अपने पूजा स्थान में मां चंद्रघंटा का श्री विग्रह स्थापित करिए, तस्वीर, और यदि मूर्ति स्थापित करते तो अंगुष्ठ प्रमाण, चाहे वो मूर्ति पाषाण की हो या चाहे फिर मेटल की हो। जल गंगा जल पंचामृत से पवित्र करने के बाद पंचोपचार पूजन करिए, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करिए, माई की अखंड जोत जलाइए, 1.25 किलो साबुत मसूर लाल कपड़े में बांधकर माई का ध्यान करते हुए माई के चरणों में रख दीजिए। तत्पश्चात हर रोज प्रातःकाल, हर रोज प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में नित्य कर्म स्नान उपरांत ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा विचे ओम चंद्रघंटा देव्यै नमः, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा विचे ओम चंद्रघंटा देव्यै नमः, इस मंत्र का 1 माला, 2 माला, 5 माला, 7 माला हर रोज जाप करे। तत्पश्चात जो साबुत मसूर है कपड़े सहित अपने ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज 7 बार उतारिए, किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में दे देना। कैरियर, कारोबार, नौकरी, कर्जा जैसी कोई परेशानी होगी उसमें छुटकारा मिलेगा। साबुत मसूर रोज रखना 1.25 किलो, और 1.25 किलो सामर्थ्य नहीं है तो जो आपकी श्रद्धा है मसूर रखकर पूजा के बाद आप दान में दे दीजिए। हर रोज सुबह और शाम पूजा करनी है। सुबह मसूर रखना है, शाम को भी रखना है, वही मसूर शाम को ही रखना है, दोबारा नहीं रखना है, और दूसरे दिन ये दान में देना, इस बात का ध्यान रखिएगा। ये हर रोज करिएगा और इन 9 दिन इस पूजा को आप कर लीजिएगा, परेशानी से छुटकारा मिल जाएगा। ये अद्भुत है।
ये था आपके लिए नवरात्रों का अद्भुत उपाय, राशिफल। पुनः मेरा निवेदन, नक्षत्र गणनाओं के आधार पर यह आंकलन था मेरा, ना मेरा कोई दबाव है, न विवाद, न तर्क। मानो न मानो आपकी मर्जी, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास था, आपके पास है और आपके पास रहेगा। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि दाती महाराज गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है दाती महाराज, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें दाती महाराज के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग बीस से पच्चीस पचास लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि दाती महाराज के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।